नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में जो कि आप सभी के चैनल एक ही लक्ष्य पर आई गई है। दोस्तों, इस वीडियो में बात होने वाली है आपके crpf के अंदर जो आपके technical और साथ में आपका tradesman दोनों की पोस्ट के लिए जॉब निकले थे आपके, जो कि 16 मार्च को उसके लिए notification आ गया था, जिसके बारे में हमने एक वीडियो के अंदर पूरा डिस्कशन किया था उस notification से रिलेटेड कि इसके अंदर कितने पोस्ट है। आपको पहले ही बताया गया था कि 9212 पोस्ट के ऊपर यहाँ पर जॉब है। सारा हमने डिस्कस किया था कि कौन-कौन से स्टेट में किस कैटेगरी वाइज जो है कितने कितने पोस्ट है, कितने कितने जॉब वहाँ पर रहेंगे, कितनी कितनी वैकेंसी है वहाँ पर, सो हमने डिस्कस किया था। मेन बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं फॉर्म फिलअप को लेके, यानी कि हम आपका इस वीडियो में फॉर्म फिलअप करने वाले हैं crpf के अंदर ट्रेडमैन, tradesman और साथ में technical दोनों पोस्ट के लिए जो जॉब थे मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए थी। ये आपका सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के अंदर था। हमने सारा कुछ डिस्कस किया उस notification के अंदर। आप उस वीडियो को पहले देख लेना फॉर्म फिलअप करने से पहले, जो कि एडवर्टाइजमेंट notification crpf की तरफ से आया था 16 मार्च को। उस दिन हमने वो सारा कुछ डिस्कस किया था। इस वीडियो में हम फॉर्म फिल करेंगे। सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं वेबसाइट पर, फिर हम फॉर्म फिलअप करेंगे। इस तरीके से पूरा प्रोसेस रहेगा। आपको बताया भी गया था क्या क्या डॉक्यूमेंट जो है रेडी रखने हैं आपको फॉर्म फिलअप के समय पे। notification के अंदर सब कुछ बता दिया गया था। qualification की बात हमने कर ली थी, टेंथ प्लस qualification आपकी होनी चाहिए, मतलब आपका 10th पास कम से कम होना चाहिए इसके लिए अप्लाई करने के। और बाकी सारा कुछ हमने डिसाइड हमने देख लिया था कि इसमें हमारा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ये टेस्ट होगा। साथ में हमारा इसमें पीएसटी और पीईटी यानी कि आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और साथ में फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी होगा, बाद में ट्रेड टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन भी होगा। सारा कुछ हमने डिस्कस किया था। हमने ये भी डिस्कस किया था कि वन बाय वन अगर कोई फर्स्ट स्टेज को क्वालिफाई करेगा, जैसे कि जो सीबीटी को क्वालिफाई करेगा उसका फिजिकल टेस्ट होगा, जो फिजिकल टेस्ट को क्वालिफाई करेगा उसका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। इस तरीके से वो उसको क्वालिफाई जो कर लेगा वो उसका ट्रेड टेस्ट होगा। इस तरीके से हमारा पूरा जो है यहाँ पे पैटर्न था, अलग अलग फेज थे, जिस हिसाब से हमारा ये पूरा जो है एग्जाम से रिलेटेड यहाँ पे सिलेक्शन होगा, यहाँ पे हमारी पोस्ट, इस हिसाब से हमें यहाँ पे जॉब मिल जाएगी ये दोनों पोस्ट के लिए। हम, हमने सारा कुछ वहाँ पे डिस्कस किया था। age limit भी डिस्कस की थी, हमने बताया था आपको 18 जो है कम से कम एज होनी चाहिए। और अगर आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को अच्छे से देख लेना, क्योंकि उसमें सारा कुछ डिस्कस हुआ है notification से रिलेटेड। इस वीडियो में हमने Syllabus और सारा कुछ उस notification में आपको देखने को अच्छे से मिल जाएगा। देखिए अब हम सबसे पहले क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पे लिखा भी हुआ है क्लिक here, आपको पहले पूरा एडवर्टाइजमेंट पढ़ लेना है अच्छे से। कुछ भी अगर आपसे रह गया है तो उसको आप एक बार देख लेंगे। notification को ही यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट बोला जा रहा है। और मेन आपको फिर बोला गया ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट को यहाँ पे क्लिक करके पहले रजिस्टर, जो इनका पहले से रजिस्ट्रेशन है उसको इस पर क्लिक करके लॉगिन करना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, पासवर्ड क्रिएट जो उन्होंने किया था वो डालना होगा और फाइनली वो लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन करते ही उनको अपना फिर बाकी application form fillup करना है जो पहले से रजिस्टर्ड है वेबसाइट पर crpf की। अब मैं नेक्स्ट आपको बता रहा हूँ कि जिनको शुरू से करना है न्यू रजिस्ट्रेशन में वो कैसे करेंगे। लास्ट डेट यहाँ पे लिखी हुई है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल ग्यारह पचपन तक, मतलब कि रात के ग्यारह पचपन से पहले पहले आप 25 मार्च की रात के ग्यारह पचपन से पहले पहले इस फॉर्म को भर पाएंगे। और 27 मार्च से जो है इसका जो फॉर्म फिलअप है वो स्टार्ट हो गया। हालांकि 27 मार्च से अभी तक जो है रजिस्ट्रेशन हो, हो पा रहा था, फॉर्म फिलअप नहीं हो पा रहा था, तो वो एक मा-, एक अप्रैल से बोला गया था कि ओपन कर दिया गया है, तो हम इस वजह से अब फॉर्म फिलअप आसानी से कर पाएंगे। सबसे पहले हम रजिस्टर कर लेंगे वेबसाइट पर, वन बाय वन हमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है। हमें पहले यहाँ पे Post सिलेक्ट करनी है, किस Post के लिए अप्लाई कर रहे हैं। जैसे कि मैंने वहाँ पे बताया भी था, दो Post जो कि tradesman, tradesman और साथ में technical Post दो थी। उसके अलावा उन Post के अंदर जो डिपार्टमेंट्स है, जैसे कि ड्राइवर और आपका carpenter, tailor, brass band, pipe band, gardener, painter, cook, water के वाटर कैरियर और बहुत सारे यहाँ पे अलग अलग Post थे। सबकी Eligibility अलग थी। आपको बता दूं कि वहाँ पे मैंने बोला भी था अगर ड्राइवर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए लाइसेंस होना ज़रूरी है, 18 प्लस तो वहाँ पे age limit हो ही गई थी। Qualification भी बताया गया था, ड्राइवर के लिए अलग Qualification है और इसी तरीके से अलग अलग Post के लिए अलग अलग Qualification है। मिनिमम जो है आप ये मान के चलिए टेंथ प्लस, मतलब कि 10th पास वाले किसी ना किसी Post में तो अप्लाई कर ही सकते हैं, वो अलग अलग Post वहाँ पे आपको दिख जाएगी। तो हम यहाँ पे किस Post के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो मैं आपको बता दूँ, ड्राइवर में आपको ड्राइविंग लाइसेंस बोला गया था वहाँ पे, और ये भी बोला गया था कितने टाइम का, 5 साल का लगभग जो आपके पास होना चाहिए। तो सारा कुछ वो notification के अंदर जो है लिखा हुआ था, आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। साथ में ही वो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया जाएगा notification से रिलेटेड पूरा notification का लिंक। साथ में उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं जो हमने पहले हमने notification के ऊपर डिस्कस किया है। तो हम यहाँ पे किस Post के लिए अप्लाई करने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। हम यहाँ पे इनमें से किसी भी Post पे अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ड्राइवर की Post के लिए अप्लाई इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि लाइसेंस हो सकता है यहाँ पे मांगा जाए, तो मैं यहाँ पे ड्राइवर के अलावा मैं यहाँ पे कारपेंटर, कारपेंटर की Post के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। अब देखिए कारपेंटर की Post का जो पोस्ट कोड है वो जीरो फोर है। कैंडिडेट का फुल नेम यहाँ पे डालना है, मतलब कि जो अप्लाई कर रहा है, जो अपने लिए अप्लाई कर रहा है उसको अपना नाम डालना है। जैसे कि अगर आपके, आप किसी और से अप्लाई करवा रहे हैं तो आपको अपना ही डालना है यहाँ पे नाम, कैंडिडेट नेम लिखा हुआ है, फुल नेम डालना है सर नेम के साथ। अगर पीछे कोई, जैसे कि आपका पीछे कोई लाल आता हो या फिर कुमार, गुप्ता या फिर कोई दूसरा मेहता या फिर कोई दूसरा आपका सरनेम आता हो, वो यहाँ पे लगाना पड़ेगा, जो भी सरनेम हो। अब यहाँ पे बोला गया है enter your name strictly as per your matriculation, यानी कि टेंथ सर्टिफिकेट एसएससी। हम यहाँ पे मैट्रिकुलेशन भी बोलते हैं टेंथ क्लास को ही, और साथ में एसएससी भी उसी, उसी क्लास को बोलते हैं। ये तीनों चीज़ें बताई हुई है। मैट्रिकुलेशन मतलब टेंथ क्लास। अब देखिए यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है अपना, फिर सेम मोबाइल नंबर को यहाँ पे डालना है। ये मोबाइल नंबर कैंडिडेट को अपना डालना है, हालांकि अगर घर परिवार में किसी और का हो तो वो भी डाल, डाला जा सकता है, लेकिन अपना डालेगा वो तो इससे ये रहेगा कि आपको कोई भी notification इस एग्जाम से रिलेटेड रहेगा आगे चल के, एडमिट कार्ड और आंसर की रिजल्ट या इससे कुछ भी रिलेटेड एग्जाम से रिलेटेड इस CRPF के ट्रेडमैन्स और आपके technical Post के लिए जिसमें आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको आसानी से मिल सकेगा। अब यहाँ पे अल्टरनेट मोबाइल नंबर आप दे सकते हैं, बाई चांस आपका ये वाला मोबाइल नंबर आगे चल के कभी मान लीजिए बंद हो जाता है या फिर आपको इससे अपडेट नहीं मिल पाते किसी ना किसी कारण से, तो दूसरे नंबर पर वो अपडेट आ सके। सेम ईमेल आईडी आपको देनी है, यहाँ पे एक वैलिड ईमेल आईडी देनी होगी यहाँ पे। फिर सेम ईमेल आईडी को आपको कंफर्म ईमेल आईडी में डाल देना, मतलब कि जो ईमेल आईडी आपने यहाँ डाली है सेम वही ईमेल आईडी आप यहाँ पे दोबारा डाल देंगे, जैसे कि मैंने डाल दिया था। वो दोबारा जो है वहाँ से वो आ, अपने आप इरेज हो गई है, तो हम एक बार दोबारा उसको डाल लेंगे। देखिए दोबारा मैंने डाल दिया है। अब अब यहाँ पे क्या बोला गया है, you are required to provide your correct mobile number and email address as all important communication are to be sent you to you using the same. देखिए आपको मैंने अभी जैसे बताया भी कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वैलिड दीजिएगा सेम बिल्कुल, जिससे कि आपको उसी पे सारा notification जो है कम्युनिकेशन आपसे हो सके, यानी कि बात जो भी इस एग्जाम से रिलेटेड है वो हो सके हो सके। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे इस पर क्लोज, यहाँ पे अब यहाँ पे I agree पे आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे हमारा ऐसा हो रहा है कि यहाँ पे ईमेल हमारा मैच नहीं हो रहा है। I agree पे आपको क्लिक करना है कि आपने जो भी यहाँ पे अपने डिटेल्स दिए हैं वो सारे करेक्ट हैं आपके नॉलेज के हिसाब से, और अगर कुछ भी यहाँ पे रॉन्ग है तो उसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल हैं। ये चीज़ आपको यहाँ पे बता देनी है I agree करके। फिर आपको नीचे जो यहाँ पे लिखा आ रहा होता है वो एज it is डालना है, जैसे कैपिटल स्मॉल लेटर जैसे भी लिखा हुआ है वैसे आपको डाल देना है। उसके बाद री वेरीफाई पे आपको क्लिक करना होगा। अब देखिए री वेरीफाई में आपके पास ये सारी डिटेल्स आ गए, जैसे कि Post हमने, जैसे कि कांस्टेबल की Post है, कारपेंटर में कारपेंटर की Post रहेगी कांस्टेबल डिपार्टमेंट के अंदर। सेम इसी तरीके से जो है हमारा यहाँ पे, मैंने यहाँ पे नाम देख लिया अपना, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सब चेक कर लेना एक बार कि सब कुछ सही है। उसके बाद हमें उसे सबमिट कर देना है।
अब देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि एक बार आपने सबमिट करा तो आप इसको चेंज नहीं कर पाएंगे, तो आपको अच्छे से देख के इसे जो है सबमिट करना है। तो मैंने यहाँ पे ओके कर दिया। अब मैंने यहाँ पे इसको सबमिट करा है। सबमिट करने के बाद यहाँ पे लिखा आने लग गया, मेरे को एक एप्लीकेशन नंबर मिला है यहाँ पे, और साथ में यहाँ पे post post name post code भी लिखा आ रहा है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ मैं। तो इसको आपको स्क्रीनशॉट लेके रख लेना है, जिससे कि आपका एप्लीकेशन नंबर बाद में जब आप लॉगिन करें तो आप आसानी से उसे डाल के लॉगिन कर सकें। आप गो टू एप्लीकेशन पे मैं क्लिक करूंगा और application form fillup हम करेंगे वन बाय वन, एक एक चीज़ जो उसके अंदर फिल करनी है वो हम यहाँ पे फिल करने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे जेंडर आपको बता देना है, यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे मेल का ऑप्शन आ गया। अब सेम इसी तरीके से यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको बताना है अपना। उसके बाद हमें यहाँ पे देखिए क्या बोला गया, एज ऑन आपकी डेट जो है यहाँ पे देखिए जैसे कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे कितनी होनी चाहिए। यहाँ पे आपकी आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो एक अगस्त 2023 को जो होगी उसके हिसाब से देखी जाएगी कि वो तब आपकी डेट, तब आपकी जो एज है वो कितनी हो रही है, उस उस टाइम पे देखी जाएगी। जो age limit था हमारा कारपेंटर की पोस्ट के लिए, उस हिसाब से आप देख सकते हैं यहाँ पे एज जो कैलकुलेट करी जाएगी वो एक अगस्त 2023 के हिसाब से कैलकुलेट करी जाएगी। अगस्त इसलिए रखा गया है क्योंकि आपका फॉर्म फिलअप जैसे कि मान लीजिए अप्रैल, पूरा अप्रैल तक फॉर्म फिलअप होने वाला है 25 अप्रैल तक। उसके बाद हमारा यहाँ पे फिर एग्ज़ाम का स्केड्यूल आएगा, फिर उसके बाद हमारा एग्ज़ाम होगा, तो उसके वो मई जून में एग्ज़ाम जाएगा। इस तरीके से हमारा जब तक हमारे कोई पोस्ट मिलेगी तब तक ये अगस्त का मंथ शायद आ ही जाएगा ऑलमोस्ट, इस वजह से वो डेट है यहाँ पे। नेशनैलिटी यहाँ पे बता देने हैं, citizen of India, Indian citizen होना ज़रूरी है यहाँ पे इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए, हालांकि इंडिया में ही जॉब है ये। रिजर्वेशन कैटेगरी आपको बता देनी है अगर कोई होगी यहाँ पे, जैसे कि S C, S T, O B C, E W S, U R जो भी है। You are आपका अनरिजर्व कैटेगरी हो जाता है, जो इसमें कोई रिजर्वेशन नहीं होता है, कोई कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होता आपका, वो रिजर्वेशन के हिसाब से एस सी, एस टी और दूसरे जो होते हैं बैकवर्ड कास्ट और सारा कुछ। यहाँ पे आपको फादर का नाम बता देना है, यहाँ पे मदर का नाम एंटर करना है। फिर देखिए आप मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी हमारा यहाँ लिखा ही आ रहा है। अब हमसे बोला जा रहा है टेस्ट सिटी प्रेफरेंस। अब आपको टेस्ट स्टेट चुनना है पहले कि कौन से स्टेट में आपको एग्जाम देना है। जैसे आप देख सकते हैं सारे स्टेट के अंदर आपका एग्जाम होने वाला है। इसमें जैसे कि मैं पहला जो है दिल्ली चुन रहा हूँ, आपको आसपास का चुनना है जिससे कि आप अगर आसानी से उस एग्ज़ाम को दे सकें, आपको ट्रैवल करने में उतना जो है प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। इस वजह से देखिए दिल्ली के अंदर न्यू दिल्ली सिटी के अंदर इसका एग्ज़ाम Centre होगा। अब वो कौन से Centre होंगे वो आपके एडमिट कार्ड पे लिखे होते हैं, आपका क्या Centre होता है, क्या वेन्यू होता है, कहाँ आपको जाना होता है एग्ज़ाम देने के लिए, उस तरीके से। सेकंड हम यहाँ पे चुन लेंगे दूसरा कोई स्टेट जो हमारे दिल्ली के आसपास ही हो, जिससे कि हम अगर दिल्ली में नहीं मिलता है तो हमें हरियाणा, जैसे कि दूसरा स्टेट हमने यहाँ पे चूज़ करा है, हरियाणा में हमें Centre मिल जाए।
तो इस तरीके से आपको भी अपना सिलेक्शन कर लेना है यहाँ पे एग्जाम के Centre के लिए, स्टेट और उसके बाद उसके लिए सिटी, उस स्टेट के अंदर वो सिटी आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर यहाँ पे देखिए इतने सारे ऑप्शन आ रहे हैं। अगर यहाँ पे एक नोएडा का ऑप्शन आता है तो देखता हूँ मैं, देखिए यहाँ पे नोएडा का ऑप्शन आया एक नोएडा, नोएडा जो है उत्तर प्रदेश में एक जगह है, वहाँ का ये सिटी है वो, उस वजह से मैंने नोएडा यहाँ पे चूज़ कर लिया। अब एक्स सर्विस मैन डिटेल्स बतानी है। आर्म्ड फोर्स में अगर आप पहले कभी काम कर चुके हैं तो येस, अदरवाइज नो कर देना है आप यहाँ पे। आपको एडिशनल डिटेल आपको बतानी है, are you an in service government employee, मतलब कि आप जो है गवर्नमेंट एम्प्लॉय, सरकारी कर्मचारी रह चुके हैं या नहीं पहले कभी, वो आपको बता देना है, या अभी है, अभी आप सरकारी काम, सरकारी किसी भी डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट के आप काम करते हैं नहीं, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, वो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, तो वो आपको देख लेना है। अगर करते हो तो येस, अदरवाइज नो करना है यहाँ पे। Same, are you are children and dependent of victim killed in the 1984 riots और कम्युनल रायोट्स ऑन ट्वेंटी, 2002 इन गुजरात। देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि are you are children and dependent of, देखिए यहाँ पे कुछ आपको बताया गया है कि गुजरात में 2002 के अंदर कुछ यहाँ पे बात हो रही है, विक्टिम किल्ड ऐसा कुछ लिखा हुआ है, ये आपको चेक कर लेना है। हालांकि ये कुछ समझ नहीं आ रहा है एक्चुअल में, वही सब कुछ ऐसा कुछ केस स्टडी टाइप की बात हो रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं तो नो ही कर रहा हूँ, आपको देख लेना है। अब देखिए यहाँ पे एड्रेस लाइन आपको बता देनी है, आपको अपना एड्रेस बताना होगा यहाँ पे पूरा। एड्रेस लाइन टू में आप ये दे सकते हैं कि आपके आसपास एड्रेस, आपका जो एड्रेस है उसके आसपास की कोई लोकेशन, कोई चीज़ ऐसी बता सकते हैं। सेम अब कंट्री हमें बता देना, इंडिया का ऑप्शन ही आने वाला है यहाँ पे, क्योंकि इंडियन ही को, इंडियन को ही अप्लाई करने का मौका है यहाँ पे, क्योंकि इंडियन के लिए ही जॉब है। अब सेम स्टेट हम चूज़ कर लेंगे, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, फिर हमें यहाँ पे पिन कोड बता देना है। पिन कोड आपके एरिया वाइज होता है अलग अलग। Is permanent address same as correspondent, correspondence address, आपको ये बताना है कि जो अपने ऊपर एड्रेस दिया है वही जो है आपका परमानेंट एड्रेस है, जो आपने ऊपर एड्रेस दिया है। अगर है तो येस, अदरवाइज आप यहाँ पे नो करके दूसरा एड्रेस देने वाले हैं। अब हमारा यही परमानेंट एड्रेस कहलाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे टिक करा है कि भाई सेम एड्रेस रहेगा हमारा दोनों। यहाँ पे परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस में फ़र्क ये होता है, करस्पॉन्डेंस एड्रेस वो होता है कि मान लीजिए अभी के लिए आप वहाँ उस एड्रेस पर रहते हैं, परमानेंट एड्रेस वो होता है कि आप हमेशा वहीं उस एड्रेस पर रहते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अभी आपको टेंथ की डिटेल देनी है, साथ में ट्वेल्थ की डिटेल देनी है। इंटरमीडिएट आपका ट्वेल्थ क्लास होता है, मैट्रिकुलेशन आपका टेंथ क्लास होता है। अब इंटरमीडिएट ट्वेल्थ को इसलिए बोला जाता है क्योंकि वो एक बीच वाला क्लास हो जाता है, क्योंकि वहाँ से आप स्कूल क्लोज कर रहे होते हैं और कॉलेज अगले साल चालू होने वाला होता है, इस वजह से इंटरमीडिएट बोला जाता है उसे। नेम ऑफ द बोर्ड आपको बता देना है कौन से बोर्ड से किया है, ईयर बता देना है कौन से ईयर में आपने जो है अपना टेंथ पास किया वो आपको यहाँ बता देना है। सेम इंस्टीट्यूट का नाम बता देना है, इंस्टीट्यूट, स्कूल, कॉलेज जो भी था उसका नाम रहा होगा तो वो आपको नाम बता देना है।
सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपको बता देना है कि कौन कौन से सब्जेक्ट थे जो आपने अपने टेंथ क्लास में पढ़े थे, वो आपको यहाँ बता देना है। इस तरीके से आपको कॉमा कॉमा ऐसे कॉमा डाल के आप जो है अलग अलग सब्जेक्ट के नाम यहाँ पे डालने वाले हैं। फिर आपको बताना है please select any of the following. अब आपको ये बताना है परसेंटेज, सी जी पी ए या फिर ग्रेड में आए थे आपके मार्क्स क्लास टेंथ के, वो आपको यहाँ बता देना है। अब फिर बताना है आपको कितने मार्क्स से कितने मार्क्स आपके आए थे, वो आप यहाँ पे बताने वाले हैं। मेरे यहाँ पे जैसे 500 में से मार्क्स आए थे जो कि मेरे 436 मार्क्स आए थे, तो ऑटोमेटिकली परसेंटेज यहाँ पे निकल आएगा मेरा 87 परसेंटेज। सेम इसी तरीके से मैं इंटरमीडिएट यानी अपने क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स डालूंगा, पहले अपने बोर्ड का नाम डाल दूंगा, cbse हो, आईसीएसई हो या फिर कोई भी स्टेट बोर्ड रहा होगा तो मैं उसका नाम यहाँ पे डाल दूंगा। सेम ईयर डाल दूंगा, कौन से ईयर में मैंने पास किया, कौन से स्कूल से किया, इंस्टीट्यूट से किया। फिर please select any of the following, किसमें मार्क्स आए वो बता देना है, परसेंटेज, सी जी पी ए जिसमें भी। अब मैक्सिमम मार्क्स आपको बताना है कितने में से मार्क्स आपको जो है कितने मिले उस क्लास के अंदर, वो यहाँ पे बता देना। इस तरीके से यहाँ का भी मेरा जो है परसेंटेज निकला है क्लास ट्वेल्थ का भी मार्क्स के हिसाब से। अब ये डेटा भी सेव हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट हमको बोला जा रहा है कि सौ रुपये हमें पे करने हैं। अब देखिए डॉक्यूमेंट एंड पेमेंट, पहले हमें डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, फिर हमें पेमेंट करनी है। हंड्रेड रुपीज़ इसलिए पेमेंट करनी है क्योंकि मैं you are category से हूँ, यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी से, यानी कि जनरल कैटेगरी भी आप कह सकते हैं। जनरल कैटेगरी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी वाले कैंडिडेट को सौ रुपये पे करने हैं। बाकी आपका जो एस सी एस टी वाले कैटेगरी वाले कैंडिडेट हैं और उनको नहीं करने बिल्कुल भी पे एक भी रुपये। फॉर्म के साथ में ही आपका जितने भी गर्ल्स हैं, जितने भी फीमेल्स अप्लाई करेंगे इस एग्जाम फॉर्म को, उनको बिल्कुल पे नहीं करना है। और बाकी आपका notification में भी लिखा हुआ है किसको पेमेंट करना है किसको नहीं करना। Choose your payment mode, online payment ही कर सकते हैं हम इसमें, कोई ऑफलाइन चेक मोड में कोई पेमेंट यहाँ पे नहीं होगा। अब आपको I have previewed the application form by clicking on the preview form and confirm that all the data reflecting in the preview are correct. आपको एक प्रीव्यू आप पहले देख सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे ये आपको बाद में करना होता है प्रीव्यू। सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक here to upload में ये चारों चीज़ें अपलोड करेंगे। पहले हम करेंगे फोटोग्राफ अपलोड करेंगे, सिग्नेचर अपलोड करेंगे और टेंथ और ट्वेल्थ दोनों का मार्कशीट हमें यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे ट्वेल्थ का मार्कशीट इसलिए मांगा जा रहा है, जो हमारी कारपेंटर की पोस्ट है उसके लिए ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी होगा, इस वजह से यहाँ पे जो है हमारा ट्वेल्थ का ही मार्कशीट मांगा जा रहा है। इसी तरीके से जिस पोस्ट पे आपकी अगर टेंथ पास ही सिर्फ qualification मांगी जा रही होगी जिस पोस्ट पे, तो वहाँ पे आपसे सिर्फ टेंथ पास का ही सर्टिफिकेट जो है अपलोड करना पड़ेगा। इस तरीके से आपको अपलोड करना है सारा कुछ, वन बाय वन हम एक एक चीज़ अपलोड करेंगे यहाँ पे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ इंस्ट्रक्शन है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका जो फोटोग्राफ आप अपलोड करने वाले हैं वो जे पी जी या फिर जे पी ई जी फॉर्मेट में होना चाहिए, साथ में उसका साइज जो होना चाहिए वो पचास के बी से सौ के बी के बीच में होना चाहिए और सेम सेंटीमीटर वाइज भी बता दिया है उसका साइज़ कितना होना चाहिए। आपको नहीं पता है साइज़ चेंज कैसे करना है तो उसके लिए आप वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमने वीडियो में डिस्कस ये सब कर रखा है। अब हम यहाँ पे अपलोड करेंगे, कैसे अपलोड करना है वो आपको दिखा देता हूँ मैं। देखिए मैंने वन बाय वन सारा कुछ चारों की चारों चीज़ें अपलोड कर दी हैं, Photo भी, सिग्नेचर भी, मार्कशीट भी, दोनों टेंथ टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के। इस तरीके से देख सकते हैं, ये मैंने फोटोग्राफ अपलोड कर दिया, ये देख सकते हैं आप फोटोग्राफ जेपीजी फॉर्मेट में लिखा हुआ है। इस तरीके से आपको फोटोग्राफ अपलोड करना है। सेम इस तरीके से सिग्नेचर भी यहाँ से अपलोड कर देना है। सिग्नेचर भी यहाँ पे अपलोड हो गया। सिग्नेचर की जगह पे भी मैंने Photo अपलोड किया है, बट आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। इस तरीके से आपको टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट भी यहाँ पे अपलोड कर देना है। ये टिक लिखा, टिक बना आ जाएगा, इसका मतलब ये है कि आपने वो चीज़ अपलोड कर दी है। अब यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ हमें पे करने हैं। मैं ऑनलाइन का ऑप्शन चूज़ करूँगा क्योंकि वही हमारे पास ऑप्शन है। यहाँ पे हमें पहले चारों पॉइंट पढ़ लेने, चारों पांचों पॉइंट लास्ट में I agree है। उससे पहले हमारे से बोला जा रहा है कि हमने सारे सर्टिफिकेट, सारा कुछ हमारे पास है, डॉक्यूमेंट जो भी हम बोल रहे हैं इस फॉर्म के अंदर। मैं ये चारों पॉइंट आपको शॉर्ट में एक बार पढ़ के बता देता हूँ। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम इस पर टिक कर रहे हैं, इसको वेरीफाई कर रहे हैं। तो इस वजह से मैं आपको बताऊँ, I hereby certify that the information given by me in the this application form is true to my best knowledge. I satisfy uh, certify that I fulfill the government form eligibility criteria and undertake to produce original documents whenever necessary, and I will not demand any reschedule of exam. I agree to abide by the declaration of the authorities regarding the eligibility of my application and understand that any omission of fact in my application uh, may justify cancellation of my government form application and scores. I understand that all disputes will be subject to the uh, tutorials just uh, jurisdictions of city of Indore only. मतलब यहाँ पे बोला गया है कि आपने पहले ही बता देना है कि मैंने जो सारा फॉर्म भरा है वो सारा अपने डिटेल्स के हिसाब से करेक्ट भरा है, कुछ भी गलत गलत भरा हो तो मेरा फॉर्म कैंसिल करा जा सकता है। मेरे अगर मार्क्स बाद में आ जाते जो एग्जाम के अंदर, उसमें भी अगर जो मार्क्स होंगे वो भी एक तरीके से अमान्य हो जाएंगे क्योंकि मेरी सारी डिटेल्स गलत हो गई हैं, क्योंकि मैंने डॉक्यूमेंट जो दिए फॉर्म के अंदर सारा कुछ दिया वो गलत है। इस तरीके से आपको यहाँ पर डिक्लेयर करना है। सेम इसी तरीके से यहाँ पे आपको ये भी बोलना है कि ये भी बता रहे हैं आप कि आपके खिलाफ कोई एक्शन भी ले सके कमीशन। देखिए यहाँ पे बोला गया है action can be taken against me by the commission. अगर आपने कुछ भी यहाँ पे गलत दिया है और उसके खिलाफ अगर कोई कमीशन एक्शन लेना चाहे तो वो ले सके, ये आप बता देंगे यहाँ पे। सेम इसी तरीके से थर्ड, थर्ड पॉइंट में लिखा है कि आपने एडवर्टाइजमेंट पूरा अच्छे से पढ़ा था जो notification इस एग्जाम से रिलेटेड बताया गया था, और आपने सारी कंडीशन Eligibility वाली फुलफिल करते हुए, मतलब देखते हुए कि आपकी age limit भी उतनी है, उस, उस एज के बीच में आ रहे हैं आप, qualification भी आपकी एज एजुकेशन में उतनी हो रखी है इस फॉर्म को भरने के लिए। ये आपको सारा कुछ पहले बता देना है टिक करके कि हाँ भाई मैंने सब कुछ पढ़ लिया है और मैं उस हिसाब से हर तरीके से एलिजिबल हूँ। साथ में इसको आपको वही चीज़ बोली जा रही है, डॉक्यूमेंट और सर्टिफिकेट जो भी आपसे यहाँ पे आपने डाले हैं वो सब जो है आपको सेम डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराते समय भी दिखाने हैं, तो आपके पास तब होने चाहिए। इस तरीके से आपको सारा डिक्लेयर करना है। फिर फाइनली हम यहाँ पे ये हमारा कैप्चा आता है, कैप्चा हम उसे बोलते हैं जो नीचे लिखा आ रहा है seven capital X small M, फिर यहाँ पे लिखा आ रहा है के, दो बार के लिखा हुआ है, उसके बाद स्मॉल we है, फिर एफ है। इस तरीके से मैं इसको सबमिट करूँगा। हमारे पास यहाँ पे एक ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है, हम हमसे बोला जा रहा है कि आप चाहें तो एक बार फोटोग्राफ को पहले प्रीव्यू कर लीजिए जो आपने अपलोड करी है। आप कर भी सकते हैं यहाँ पे प्रीव्यू, आपको प्रीव्यू करने को बोला जा रहा है कि आप एक बार अपलोडेड फ़ोटो का व्यू एक बार देख लीजिए। ये आपने अपलोड करी है फ़ोटो और यहाँ से हमने व्यू देखा है और हम यहाँ पे सबमिट करेंगे। देखिए इस तरीके से हमारा फोटोग्राफ भी आ गया है जो हमने यहाँ पे अपलोड किया था। हमें एक बार प्रीव्यू कर लेना है फॉर्म का, पहले पूरा प्रीव्यू देख लेंगे फोटोग्राफ के साथ, और पूरा प्रीव्यू हमें फॉर्म का देखने को मिल रहा है। यहाँ पे पूरा फॉर्म जो हमने फिल करा है उसको हम इस तरीके से पूरा प्रीव्यू भी कर सकते हैं। यहाँ से हम कट करेंगे और ये हमारा प्रीव्यू हट जाएगा। देखिए प्रीव्यू हमारा चला गया है। हम प्रीव्यू मतलब हमने एक बार देख लिया पूरा फॉर्म को अच्छे से। अब देखिए मेरे को क्या करना है, मेरे को वन बाय वन एक एक चीज़ पे व्यू कर लेना है। मतलब जैसे जैसे ही मैंने अपलोड कर दिया अपने फोटोग्राफ, सिग्नेचर और बाकी डिटेल्स, उनको एक बार व्यू करना है। व्यू से ये रहेगा कि मैंने चेक कर लिया है भाई एक बार कि जो मैंने अपलोड किया है वो सही है। सेम इस तरीके से मैं यहाँ पे व्यू करूँगा, यहाँ पे सिग्नेचर में भी मेरे को दिख गया जो भी मैंने अपलोड किया। सेम इसी तरीके से मेरे को यहाँ पे सर्टिफिकेट में भी दिख गया, टेंथ के और ट्वेल्थ के भी सर्टिफिकेट में सेम। ऐसे मैं व्यू करूँगा, उसके बाद मैं यहाँ पे जो है सबमिट के बटन को क्लिक करूँगा। इस तरीके से अब जो है वो फाइनली सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे हमसे बोला भी जा रहा है कि जो हमारा पर्सनल डेटा है, जैसे कि एप्लीकेंट नेम, वो आपका यूज़ करा जाएगा कम्युनिकेशन के लिए। सेम इसी तरीके से आपका डेट ऑफ बर्थ कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करा जाएगा। मोबाइल नंबर जो है वो कम्युनिकेशन के लिए, कॉल्स के लिए, एसएमएस के लिए यूज़ करा जाएगा। इस ऐप पे जो आपने अप्लाई किया है जिस भी एग्जाम के लिए, जो आपको बताया मैंने CRPF tradesman और आपका दूसरा जो है technical, दोनों के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट्स पे, जैसे कि हमें हमने बात भी करा है, यहाँ पे पेंटर हो गया आपका जो है, कारपेंटर जो हो गया, और उसका ड्राइवर और ड्राइव ड्राइविंग के लिए आपका अलग हो गया, और बहुत सारे जो हमने यहाँ पे पोस्ट पे डिस्कशन किया था। तो सेम इस तरीके से रहेगा। उसके बाद हम I agree करेंगे। अब हम, हम अब हमको पेमेंट करनी होगी। पेमेंट हम किसी भी मेथड से कर सकते हैं। S B I payment gateway है यहाँ पे, उसमें हमें ये याद रखना है कि हम चाहें तो हम किसी भी बैंक के अपने जो है अकाउंट से, बैंक अकाउंट से पेमेंट कर सकते हैं, चाहे डेबिट कार्ड से करना चाहें, अदर बैंक के हम डेबिट कार्ड से कर सकते हैं यहाँ पे पेमेंट। देखिए एक चीज़ यहाँ पे बताऊँ, एक तो एस स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं पेमेंट, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, अदर बैंक डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, हम यहाँ पे नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, और यूपीआई का भी एक ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है, उससे भी हम पेमेंट यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यूपीआई से पेमेंट करके दिखा रहा हूँ आपको कैसे करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे को फॉर्म की एक आईडी मिली है, आपको भी आईडी मिलेगी फॉर्म की। सेम इसी तरीके से रेफरेंस नंबर आ गया है यहाँ पे हमारा, और अब हमें यहाँ पे बोला जा रहा है हंड्रेड रुपीज़ ये जो है आपको पे करने हैं। एडिशनल फी पेमेंट अभी यहाँ पे लिखी नहीं आई है। अब मैं क्यूआर कोड से करना चाहूँ या वीपीए से, तो आप दोनों में से किसी से भी कर सकते हैं यूपीआई के अंदर। बाकी हमारे नेट बैंकिंग और क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन भी अवेलेबल थे वहाँ पे। क्यूआर कोड में हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको स्कैन करेंगे और हम फाइनली पेमेंट कर देंगे। यहाँ पे हमारा टाइमर आ चुका है कि हमें भाई पाँच मिनट के अंदर अंदर जो है यहाँ पे पेमेंट कर देनी है। मैं आपको दोबारा हाईलाइट करके दिखाऊँ, ये टाइमर आपको भी आने वाला है। आप जिस भी तरीके से पेमेंट करेंगे उसमें एक टाइम आएगा कि आपको इतने टाइम के अंदर पेमेंट कर देनी है। सेम इसी तरीके से हमें इसकी ये जो क्यूआर कोड होता है, इसे हम क्यूआर कोड बोलते हैं, इसे हमें स्कैन करना होता है दूसरे किसी डिवाइस से, और फाइनली हम जो यहाँ से जो है पेमेंट जो है कर पाते हैं। यहाँ पे दूसरा एक और नया टाइम आ रहा है, ये टाइम वही है कि आपको इसको इस, इसके स्कैनिंग का टाइम अलग है और स्कैन करने का पेमेंट हो जाने का टाइम अलग होता है, पूरी ट्रांजैक्शन का टाइम ये आप देख सकते हैं। इस तरीके से हमें इसको स्कैन कर लेना है दो मिनट के अंदर, साथ में हमें इसको ट्रांजैक्शन कंप्लीट करनी है, स्कैन करने के बाद पेमेंट कर देनी है चार मिनट के अंदर। इस तरीके से हम पेमेंट कर लेंगे। अभी यहाँ पे मैं कैंसिल करूँगा तो यहाँ पे मेरे को कुछ और लिख के आने वाला है, फेलियर लिखा आया है क्योंकि पेमेंट हुई नहीं है एक्चुअल में। आप जैसे ही पेमेंट करेंगे आपको यहाँ पे फेल्ड की जगह सबमिटेड या पास्ड लिखा आएगा, सक्सेसफुल लिखा आ जाएगा ट्रांजैक्शन स्टेटस के अंदर और पेमेंट फाइनली हो जाएगी। यहाँ पे फेलियर की जगह मैंने आपको बता दिया है, पेमेंट होने के बाद आपको यहाँ पे application form दिख जाएगा, उसका प्रिंट आउट आप ले सकते हैं, अपने डिवाइस में सेव करके रख सकते हैं। प्रिंट आउट लेना है, स्क्रीनशॉट नहीं लेना है। स्क्रीनशॉट में क्या है, आपके पास एक इमेज रहेगी, हालांकि प्रिंट आउट में आपके पास पूरा जो है उसका पीडीएफ रहेगा, मतलब उसका एक फॉर्मेट रहेगा, पूरी एक फाइल रहेगी जो आपसे बाद में मांगी जाएगी जब आपका जो है जॉब के लिए रिक्रूटमेंट हो रहा होगा, जब आपका एग्ज़ाम होने वाला होगा उसके बाद, यानी जब आपका एग्ज़ाम भी हो जाएगा रिटर्न का, उसके बाद जब आपका फिजिकल टेस्ट और ये सारा कुछ होगा तब जो है इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो इस तरीके से आपको ये बात याद रखनी है। यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है नॉट सबमिटेड, फेलियर हुआ इस वजह से। जैसे यहाँ पे पेमेंट हो जाता, यहाँ पे नॉट सबमिटेड किया, सबमिटेड सबमिटेड हो जाता।
और फाइनली वो पेमेंट हो जाती और फॉर्म हमारा फाइनली हम प्रिंट लेके उसे रख सकते थे। तो ये पूरा प्रोसेस था आपका C R F C R P F के अंदर जो इस बार 9212 Post के ऊपर जॉब है उसके लिए फॉर्म फिलअप का। तो इस वीडियो में हम इतना ही बात करने वाले थे बेसिकली। हम हम मिलेंगे नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।